Class-10th की एक्सरसाइज 7.4 Optional का क्वेश्चन नंबर 2 है। Find the relation between x and y if the points x comma y, one comma two and seven comma zero are collinear. तो क्वेश्चन के अंदर हमसे बोला गया है कि हमें x और y के बीच में रिलेशन, अ, फाइंड करना है, जबकि जो 3 पॉइंट्स हैं हमारे पास x comma y, one comma two and seven comma zero, ये तीनों के तीनों जो पॉइंट्स हैं ये कोलिनियर हैं। अब देखिए पहली बात आती है कि कोलिनियर क्या होते हैं। तो कोलिनियर वो पॉइंट्स होते हैं जो तीनों के तीनों एक ही लाइन पर होते हैं। मान लीजिए हमारे, अ, हमारे पास एक पॉइंट है एक, ये दूसरा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट है। अगर हम यहाँ से एक जो है एक लाइन खींचें और ये तीनों के तीनों जो हैं क्या आ जाएं, एक ही लाइन पर आ जाएं, तो इन पॉइंट्स को हम कोलिनियर कहते हैं। हम इन पॉइंट्स को क्या कहते हैं, कोलिनियर्स कहते हैं। ठीक है, तीनों के तीनों जो पॉइंट कहलाएंगे ये क्या कहलाएंगे, कोलिनियर कहलाएंगे। ठीक है, अब जब ती-, तीन पॉइंट्स जो है कोलिनियर होते हैं, जब तीन पॉइंट्स जो है कोलिनियर होते हैं तो वहाँ पर ट्रायंगल पॉसिबल नहीं हो पाता, यानी कि उन तीन पॉइंट्स से जो है ट्रायंगल नहीं बन पाता है। ट्रायंगल बनाने के लिए किसी एक पॉइंट को उस लाइन से हटना पड़ेगा। ठीक है, अगर मान लीजिए पॉइंट जो है बी यहाँ पर आ जाए तो फिर हम ट्रायंगल बड़ी आसानी के साथ बना सकते हैं, मगर जब तक ये तीनों के तीनों एक ही लाइन में रहेंगे तो वहाँ पर ट्रायंगल पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और जब यहाँ पर ट्रायंगल, जब तीनों पॉइंट्स कोलिनियर होंगे तो वहाँ पर ट्रायंगल बन नहीं पाएगा, और जब ट्रायंगल बन नहीं पाएगा तो ट्रायंगल का एरिया वहाँ पर क्या होगा, ज़ीरो होगा। ठीक है, तो जब भी कोलिनियर की बात आया करे तो वहाँ पर उन तीनों पॉइंट्स को लेकर के ट्रायंगल के एरिया को ज़ीरो ले लिया करें और वहाँ से जो भी चीज़ हमसे निकलवाई गई है उसको निकाल लिया करें। तो चलिए इस क्वेश्चन को अब आगे कर लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर 3 पॉइंट्स हैं, इनके जो तीनों पॉइंट्स के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो हमें यहाँ पर गिवन है। तो सबसे पहले एक्स वन को देखते हैं तो एक्स हो जाएगा, एक्स टू को देखते हैं तो 1 हो जाएगा, और एक्स थ्री को देखते हैं तो कितना हो जाएगा, 7। इसी तरीके से वाई वन कितना आ जाएगा, वाई, और वाई टू की बात करते हैं तो 2 आ जाएगा, और वाई थ्री की बात करते हैं तो कितना आ जाएगा, 0। ठीक है, अब ये तीनों के तीनों पॉइंट्स जो थे वो कोलिनियर थे, तो these 3 points are collinear. जब तीनों के तीनों पॉइंट कोलिनियर होंगे तो हम क्या कर सकते हैं, इसलिए जो एरिया ऑफ ट्रायंगल होगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल हम कितना ले सकते हैं, 0 ले सकते हैं। ठीक है, अब जो एरिया ऑफ ट्रायंगल, अ, इन तीनों पॉइंट से जो ट्रा-, ट्रायंगल बनेगा उसका एरिया क्या ले सकते हैं हम, 0। तो अब एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है, half into x one Y two minus Y three plus, यहाँ पर एक्स वन था तो यहाँ पर एक्स टू आ जाएगा, और ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर वाई टू था तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, Y three minus Y three के बाद वाई वन आ जाता है, और प्लस फिर एक्स टू था तो यहाँ पर एक्स थ्री आ जाएगा, और ये वाई थ्री था तो वाई थ्री के बाद वाई वन आता है, और वाई वन के बाद कितना आता है, वाई टू। ठीक है, तो इक्वल टू में कितना आ गया आपके पास, 0।
अब अगले स्टेप में आप क्या करें, इस टू को यहाँ से हटा दें, क्योंकि टू की जब ये इसके अपॉन में है टू, टू की जब ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगी ज़ीरो ही हो जाएगा, और वन को मल्टीप्लाई में हम लिखते नहीं, इसको हटा देंगे। यहाँ पर कितना बचेगा, x one into y two minus y three और plus x two into y three minus y one और plus x three into y one minus y two equal to कितना आ जाएगा, ज़ीरो। यहाँ पर आप इनकी वैल्यू रख लें, एक्स वन कितना था एक्स और वाई टू आपके पास था टू माइनस वाई थ्री आपके पास ज़ीरो था, प्लस एक्स टू आपके पास था कितना वन और वाई थ्री की बात करते हैं तो ज़ीरो और माइनस वाई वन की बात करते हैं तो वाई और प्लस एक्स थ्री की बात करते हैं तो सेवन और वाई वन कितना था आपके पास वाई और माइनस वाई टू कितना था आपके पास टू और इक्वल टू में कितना था ज़ीरो। अब जब आप अंदर मल्टीप्लाई करेंगे इसकी तो यहाँ पर एक्स और मल्टीप्लाई टू में से ज़ीरो गया टू बच जाएगा, प्लस वन मल्टीप्लाई यहाँ पर ज़ीरो हट जाएगा तो माइनस वाई बचेगा, प्लस सेवन के अंदर मल्टीप्लाई करो सेवन की वाई से करेंगे सेवन वाई और सेवन की माइनस टू से करेंगे तो प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई माइनस सेवन टू ज़ा फोर्टीन और इक्वल टू कितना आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। अब जब आगे इसको सॉल्व आप करेंगे तो x की टू से करेंगे तो टू एक्स और वन की माइनस वाई से करेंगे तो माइनस वाई और प्लस के सेवन वाई और माइनस फोर्टीन और इक्वल टू कितना आ गया ज़ीरो। अब जब हम प्लस माइनस करेंगे तो x वाला तो एक ही है, यानी इसकी x वाला और कोई तो है नहीं, तो टू एक्स को ऐसे ही रख लें। ये माइनस के वाई और प्लस के सेवन वाई है, तो सेवन वाई में से माइनस के एक वाई जाएंगे तो प्लस के सिक्स वाई बच जाएंगे और माइनस के फोर्टीन और इक्वल टू ज़ीरो। अब आप यहाँ पर ये देखें, देखिए हर टर्म को टू से डिवाइड करा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर टू है, यहाँ पर सिक्स है, यहाँ पर फोर्टीन है, सबके सब टू से करते हैं तो डिवाइडिंग बाई टू। अब डिवाइडिंग बाई टू करने के बाद आपके पास यहाँ पर कितना आ जाएगा एक्स और प्लस यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री वाई और माइनस यहाँ पर आ जाएगा सेवन इक्वल टू ज़ीरो। आप जो रिलेशन निकाल रहे थे एक्स और वाई में वो यहाँ तक भी आप छोड़ सकते हैं और उसको आप जो है एक्स प्लस थ्री वाई और इधर आके सेवन यहाँ तक भी आप छोड़ सकते हैं। और अगर जो है वाई को भी अलग हटाना है तो आप जो है x is equal to seven minus three y भी कर सकते हैं, ठीक है। यही इसका आंसर है।